Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज की इस वीडियो में आप सभी को Class 12th hindi elective से जो आपकी कविता है यह है दीप अकेला। तो जो न्यू सेशन के बच्चे हैं, 2024-25 सेशन है जिनका, उनके लिए ये वीडियो है। आसान व्याख्या या easy summray आप इसे कह सकते हो, वो मैं आपको करवाने वाला हूँ। और इसके फ्री pdf notes भी आप सभी को प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो अगर आपकी कोई क्वेरी है तो इंस्टा पे आप मैसेज कर सकते हैं, यूज़र नेम आप सभी के सामने दिया गया है। और अगर आपको हमारे फ्री pdf notes download करने हो तो आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करें और टेलीग्राम पे आपको सर्च मारना है class 12 E S P new group. यहाँ पे आपको जो भी pdf notes होंगे वो टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो यह है दीप अकेला, जिसको लिखा है कवि अज्ञेय ने, ठीक है, अज्ञेय ने इसको लिखा है। और अगर मैं आपको बताऊं, ये दीप अकेला कविता जो है वो अज्ञेय की एक पुस्तक बावरा अहेरी से ली गई है। यानी कि अज्ञेय ने एक किताब लिखी थी बावरा अहेरी, उस किताब से ये कविता उठा के आपके सिलेबस में दी गई है। और इस कविता में दीपक को मनुष्य का प्रतीक बताया गया है। दीपक जो दिवाली पे दीपक हम जलाते हैं ना, दीप होता है, उसको मनुष्य का प्रतीक बताया गया है। और मनुष्य की व्यक्तिगत सत्ता को सामाजिक सत्ता में जोड़ने का संदेश दिया गया है। यानी कि अगर समाज में कोई व्यक्ति बुद्धिमान है, कोई इसमें टैलेंट है, कोई अगर उसके अंदर स्किल्स हैं, तो वो अपने तक ना रखे, उसको समाज में समर्पित कर दो। मीन्स उस व्यक्ति को समाज से जोड़ो ताकि समाज का भला हो, सभी लोग आगे बढ़ सकें। तो अगर आप देखोगे ये दीप है, ये क्या करता है, ये जब जलता है ना तो चारों ओर प्रकाश फैलाता है। ऐसे ही एक बुद्धिमान, एक इंटेलिजेंट एक व्यक्ति होता है जो अपनी बुद्धि से, जो अपने दिमाग से पूरे समाज का भला कर सकता है, पूरे समाज को अंधकार से निकाल सकता है। तो ये इसके अंदर बताने का मेन पर्पस है, ठीक है। तो ये इसका काव्यांश है। यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो, यह जन है गाता। गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा, पंडुबा ये मोती सच्चे फिर कौन लाएगा, यह समिधा ऐसी आग सुलगाएगा, यह अद्वितीय, यह मेरा, यह स्वयं स्वयं विसर्जित, यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्भ भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। पंक्ति का मतलब है यहाँ पर समाज, और दीप का मतलब है एक, एक मनुष्य। तो एक जो दीपक होता है ना, उसकी यहाँ पे कुछ विशेषताएं बताई जा रही हैं। देखो, जिस प्रकार एक दीपक जो तेल से भरा हुआ होता है सीधी लौ के साथ जलता रहता है। आपने कभी दीपक को देखा हो, उसमें तेल डालते हैं, फिर आप उसको जलाते हो, उसकी सीधी लौ आपको दिखती है और वो अपने प्रकाश से अंधेरे को दूर करता है, ठीक है। दीपक से क्या होता है, अंधकार कितना भी अंधेरा हो पर दीपक उसको अंधकार को दूर कर देता है। उसी प्रकार मनुष्य अकेला होता है और उसे पता होता है कि उसमें शक्तियां हैं, उसमें गुण हैं, और वह उन गुणों पर गर्व करता है वह और इतराता भी है। तो ऐसा ही एक मनुष्य भी है जो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, टैलेंटेड है, उसके अंदर बहुत सारी शक्तियां हैं, तो वो इतराता है उसके ऊपर। तो कवि कहता है यदि एक दीपक को पंक्ति में जोड़ दिया जाए तो प्रकाश में वृद्धि हो जाएगी। आप अगर एक दिया रखोगे तो वो थोड़ी रोशनी करेगा, आप अगर हजारों दिए ला के रख दोगे तो वो कितनी सारी रोशनी करेगा। ऐसे ही समाज में एक व्यक्ति जो है अगर वो समाज से जुड़ेगा तो बहुत ज़्यादा प्रकाशित हो जाएगा ना सब कुछ, तो और ज़्यादा वो ज्ञान बढ़ेगा। तो इसी तरीके से ठीक उसी प्रकार एक मनुष्य को समाज में जोड़ दिया जाएगा तो समाज के सभी लोगों को उस मनुष्य के गुणों का लाभ होगा ना, समाज के सभी लोग उसका फायदा उठा पाएंगे। जो एक व्यक्ति के पास नॉलेज है वो अपना ज्ञान समाज में जाकर जब देगा। फिर इसके बाद आगे है, यह वह व्यक्ति है जिसे समाज में जोड़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जो व्यक्ति कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है समाज के, जो वो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, उनको समाज में जोड़ना बहुत ज़रूरी है। यह वह गोताखोर है जो समुद्र में डूबकर मोती निकालता है, यानी कि गोताखोर ही ये काम कर सकता है जो समुद्र में डूब के मोती लिया है। तो ऐसे ही एक समझदार, एक इंटेलिजेंट आदमी ही एक समाज के अंदर बुराइयां खत्म कर सकता है। यह अपने आप में अकेला ऐसा गोताखोर है जो समुद्र की गहराई में जाकर सच्चे मोती ढूंढ कर लाता है। मीन्स ये जो ऐसा व्यक्ति है, ऐसा मनुष्य है, अगर आप इसको समाज में जोड़ोगे तो ये समाज के अंदर सभी लोगों का भला करेगा, सभी को फायदा होगा इसका। इसे भी साथ ले लो वरना मोती ढूंढकर कौन लाएगा। अर्थात ये जो ऐसा व्यक्ति है जो बहुत ज़्यादा समझदार है, इसको समाज में साथ लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसको समाज का अंग बनाओ ताकि समाज का फायदा हो। यह तो हवन की लकड़ी के समान है जो जब जलती है तो बहुतों को लाभ देती है, है ना। हवन की लकड़ी जलाओगे तो हवन का धुआं जहां जहां जाएगा वो सभी जगहें पवित्र हो जाएंगी। तो इसी प्रकार ये व्यक्ति समाज में रहेगा तो सभी का भला करेगा। तो ऐसी अग्नि कोई हठीला ही सुलगाएगा, यानी कि ये आग उसी व्यक्ति के अंदर है जो समझदार है, तो उसके जैसा कोई नहीं है। इसलिए इसे समाज का विकास हो सकेगा अगर ऐसे व्यक्ति समाज से जुड़े रहेंगे जो बहुत टैलेंटेड हैं, जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैं, तो इससे बहुत ज़्यादा हमें फ़ायदा देखने को मिलेगा। दूसरा काव्यांश है, यह मधु है स्वयं काल की मौना का युग संचय, यह गोरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय फोड़ धरा को रवि को ताकता निर्भय, यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म अयुत इसको भी शक्ति को दे दो, यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता, पर इसको भी पंक्ति को दे दो। अब ये दूसरा काव्यांश है, इसमें अज्ञेय जो कवि हैं वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि शहद धीरे धीरे बनता है। ऐसा तो है नहीं शहद को मधुमक्खी एक दिन में बना लेती है, नहीं, शहद बनने में टाइम लगता है और समय की टोकरी में यह धीरे धीरे इकट्ठा होता है, टाइम लगता है ना, शहद धीरे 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 एक एक बूंद से शहद बनता है। तो कवि मनुष्य की तुलना करते हुए कहता है कि मनुष्य मधु और गोरस के रूप में मधुरता और पवित्रता के समान सुकून देने वाला, प्रेम से भरा हुआ और दूसरों का उपकार करने वाला है। जैसे मनुष्य है ना, ये भी इसी शहद की तरह है जो धीरे धीरे दूसरे लोगों का उपकार करता है, ठीक है। ऐसा मनुष्य समाज में होगा तो यह धीरे धीरे सभी को भाई मतलब सभी के नैया पार लगा देगा। तो बहुत ही ज़्यादा सुकून देने वाला होता है ऐसा मनुष्य, ठीक है। उसके साथ प्रेम करो, समाज में उसको जोड़ो। और और यह मनुष्य अंकुर की तरह स्वयं पैदा होकर विशाल सूरज को बिना डरे ताकता है। जैसे एक अंकुर होता है, बीज होता है, वो अंकुरित होकर बाहर निकलता है, पौधा बनकर सूरज को ताकता है ना, ठीक इसी प्रकार ये जो समाज का ऐसा व्यक्ति है जो बुद्धिमान है, समझदार है, ये भी सभी मुश्किलों से बिना डरे खड़ा रहता है और समाज को बचाता है, अर्थात वह वीर है, वह स्वयं ब्रह्मा का रूप है। हम सब ईश्वर का ही अंश हैं, ठीक है। तो वो जो एक समझदार व्यक्ति है वो स्वयं ब्रह्मा का रूप है, उसको तो समाज में आप जरूर जोड़ो। तीसरा काव्यांश है, यह वह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा, वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा, कुत्सा अपमान अवज्ञा के धंधुआरे कड़वे तुम में यह सदा द्रवित, चिर जागरूक अनुरुक्त नेत्र उलंब बाहु यह चिर अखंड अपनापा, जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धा में इसको भक्ति को दे दो, यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता, इसको भी पंक्ति को दे दो। अब यहाँ पे फिर आगे उस दीपक रूपी मनुष्य के बारे में बताया जा रहा है कि इन पंक्तियों में भी दीप की तुलना मनुष्य से की गई है, उस व्यक्ति से जो परोपकारी है, वो व्यक्ति जो समझदार है, वो व्यक्ति जो बुद्धिमान है और और वह अपने लघु स्वरूप से डरता नहीं, जिस प्रकार दीपक आग को धारण किए रहता है। जैसे दीपक क्या होता है, उसका स्वरूप लघु होता है, दीपक छोटा होता है, पर वो अपने अंदर पूरी आग को शामिल करके रखता है। छोटा दीपक जरूर है पर उसके अंदर पूरी की पूरी आग समाहित होती है। तो इसी प्रकार वह स्वयं को जलाता है और उसके बावजूद वह जलता रहता है और दूसरों को प्रकाश देता है। तो दीपक खुद भी जलता है, दूसरों को भी प्रकाश देता रहता है, ओके, और जागरूक रहता है। और ऐसा मनुष्य जिसमें स्नेह है, जो लोगों से प्यार करता है, जो ज्ञानी है, जो नॉलेज वाला है, वह भी दीप की तरह ही है, जो जब ऐसा व्यक्ति जब समाज से जुड़ता है तो समाज का विकास हो जाता है। तो जो व्यक्ति ऐसा है ना, जो गर्व भरा है, बहुत जो लोगों से प्यार करता है, जो बहुत समझदार बुद्धिमान है, वो समाज से जुड़ेगा तो पूरे समाज को ही आगे ले जाएगा। तो इसी के साथ हमारी ये छोटी सी कविता यहाँ पे ख़त्म होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आप अपना फीडबैक लिख सकते हैं। वीडियो को शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।